हरियाणा के पूर्व सीएम और भाजपा के लोकसभा प्रत्याशी मनोहर लाल खट्टर ने करनाल के सेक्टर 6 में एक किराए का मकान ले लिया है। नारियल तोड़कर लोकसभा प्रत्याशी मनोहर लाल खट्टर ने गृह प्रवेश किया। नौ साल बाद पूर्व सीएम करनाल में शिफ्ट हुए हैं और वह भी एक किराए के घर में। उन्होंने नारियल तोड़कर आज नए घर में एंट्री की है। गृह प्रवेश के बाद पूर्व सीएम रोहतक के लिए रवाना हो गए। मंगलवार को घरोड़ा की नई अनाज मंडी में विजय शंखनाद रैली के साथ ही लोकसभा चुनाव का बिगुल बीजेपी ने फूंक दिया था। अब लोकसभा प्रत्याशी मनोहर लाल अपना चुनाव प्रचार अभियान शुरू करेंगे और मतदाताओं तक पहुंचने का प्रयास करेंगे। लोकसभा चुनाव 25 मई को है और 4 जून को नतीजे आने हैं, जिसमें मनोहर लाल ने सवा नौ साल की सेवा का फल सामने आएगा। लेकिन देखना ये होगा कि ये चुनावी जो फल है ये कितना कड़वा होता है या फिर ये फल मीठा रहेगा। बीजेपी दावा कर रही है कि ईमानदारी के साथ साथ पूर्व सीएम ने प्रदेश की जनता की सेवा की है और विकास भी किया है, लेकिन विकास को करनाल लोकसभा की जनता कितने नंबर देती है वह एक देखने वाली बात होगी। फिलहाल आज मनोहर लाल मकान नंबर एक सौ सड़सठ में शिफ्ट हो चुके हैं। इससे पहले वे सीएम रहते हुए रामनगर के सीएम आवास में ठहरते थे। मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी से मुक्त होने के बाद अब पूर्व सीएम लोकसभा चुनाव में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। हालांकि बीजेपी ने लोकसभा चुनाव में मनोहर लाल की मदद के लिए ताकत झोंकना शुरू कर दिया है। पहली ही रैली घरोड़ा में राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की होने वाली थी, लेकिन किन्हीं कारणों से जेपी नड्डा नहीं पहुंच पाए। लेकिन घरोड़ा की शंखनाद रैली में सीएम नायब सिंह सैनी ने लोकसभा की जनता से मनोहर लाल के पक्ष में वोट करने की अपील की थी।